हलो क्रिप्ट पड़ी कैसे हैं आर उम्मित करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं इस एक वीडियो में रिजर्ब बैंक आफ इंडिया के जो गवर्नर हैं उन्होंने कल यानि कि थर्जडे एक मीटिंग के अंदर क्या कहा और क्या सीधा सीधा मानना है रिजर्ब बैंक आफ इंडिया का आज की डेट में क्रिप्टो के लिए ये डिसकस करेंगे आज से 1% TDS लगना शुरू हो चुका है हमारी ट्रेडिंग के उपर वो डिसकस करेंगे साथ ही एक प्रजेक्ट के बारे में बताएंगे जैसे बाकी प्रजेक्ट में हम लोगों को फायदा हुआ है वैसे ही शायद ये एक प्रजेक्ट भी हमारे लिए एक बहुत बेनिफिशल रह सकता है तो बहुत इंपोर्टेंट और इंफोर्मेशन वाला वीडियो होने वाला है इसलिए वीडियो के साथ अंतक जुरूर जुड़े रहेगा और जो भाई लोग अभी तक हमारे चैनल के उपर नहीं आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जुरू कीजएगा अगर अभी तक आपने बैल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो इस बटन को भी जुरूर दबा लिजेगा ताकि जब भी इस तरीकी के important वीडियो लेके आएं उसका notification पहुंचे आपके पास सबसे पहले तो आईए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहली news के ओपर नजर डालते हैं जो है Reserve Bank of India के गवर्नर कल यानि कि Thursday को Reserve Bank of India की एक meeting हुई और वहाँ पे जो गवर्नर है शेशी का अंदास जी उन्होंने कहा कि Cryptocurrencies जो हैं वो पूरी तरीकी से clearly आप यहाँ पढ़ सकते हैं यहाँ पे The Economic Times लिखता है Cryptocurrencies clear danger says RBI Governor तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या इन्होंने यहाँ पे लिखा है तो यहाँ पे लिखते है Reserve Bank of India गवर्नर शेशी का अंदास on Thursday Described clear frequency is a clear danger यानि कि यह बिल्कुल clear clear खतरा हैं आज की एट में and said that the anything that drives value based on make believe यानि कि एक ऐसी चीज जिसका सिरफ believe के उपर यानि कि विश्वास के अधार के उपर जिसकी value है without any underlying is just speculation कि उसकी कहीं कोई value जो है वो किस तरीके से बनती है यह पूरी तरीके से describe नहीं है तो वो एक तरीके से speculation एक बुलबुला type है जो फट जाएगा जो अक्सर यह कहते हैं the government is in the process of finishing a constitutional paper on cryptocurrencies after gathering inputs from various stakeholders and institutions तो यह कह रहे हैं कि यहाँ पे different stakeholders हैं उनके साथ और जो institutions हैं उनके साथ discuss करने के बाद हम एक ऐसा paper बना रहे हैं जो हम government को swapेंगे और यह बताएंगे कि crypto पे क्या करना है और क्या नहीं करना और किस तरीके से danger है तो यहाँ पे शशी का अंदाजी जो हैं वो crypto के सिर्फ एक पहलू को देख रहे हैं दूसरी तरफ government of India ने आज ही यहाँ पे अगर हम बात करके चलें तो government of India ने आज से 1% का TDS अप्लाई कर दिया है हाला कि 30% का tax एक April से शुरू हो चुका है इसी साल से और TDS आज जब आप crypto exchanges के उपर trade करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आपको 1% का TDS अल्री डिड़क्ट होना शुरू हो जाएगा तो government एक तरफ benefit ले रही है इसी business से इसी विवेपार से cryptocurrency से और दूसी तरफ जो एक government wing है Reserve Bank of India वो यहाँ पे oppose करने पे लगा हुआ है अभी भी crypto को की crypto पूरी तरीके से danger है इस तरीके की बातें और इस जीज़े का discussion हो रहा है और यह कहीं न कहीं demotivate करता है इंडिया के अंदर जो project पन रहे हैं जो project market के अंदर आ रहे हैं उनको demotivate करता है कि यह सारे के सारे set up यह सारे के सारे project जो है out of India जाके वहाँ पे develop हो तो यह हमारे लिए काफी ज़दा एक demotivate होने वाली बात भी है फिर government क्या कर रही है उसके बारे में हम कुछ कहे तो नहीं सकते हैं हम उनको रोक तो नहीं सकते हैं लेकिन यह news जब हमने share किया था तो हमने आपको बताया था कि यह आपके लिए काफी beneficial रह सकता है तो system आप देख सकते हैं कि Revo का जो price है वो 1.11 dollar के आसपास चल रहा है system 2.3% थोड़ा सा down है और हाल ही में Hubi Global ने इसको list किया है तो Hubi Global का blog system आपके सामने है जहां पर Hubi Global will list Revo Land on June 20, 2022 यानि कि 20 June को जो है वो इस token को यहां पर list कर चुके है जहां पर आप इनको यहां पर इनों देखिए deposit की timing दी हुई है June 11 को यहां पर deposit कर सकते हैं withdrawal कर सकते हैं, trade कर सकते हैं contract address यहां पर इनों ने दिया हुआ है यहां पर Revo Land की website इनों ने दी हुई है जिसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया था तो एक काफी बड़ी achievement है कि हमने एक project को research करने के बाद आपको बताया और आज वो एक अच्छी top exchange के ओपर list है हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर invest किया भी हो और अच्छा benefit कमाया भी हो जिन्होंने ये वीडियो देखे हमारा ये वीडियो देखने के बाद यहां पर कुछ निवेश किया तो और पैसा कमाया तो एक like तो भाही के इस वीडियो